हेलो फैंस तो कैसे हैं आप लोग मेरा नाम सुसील कमार और आप देख रहे हैं आपका अपना उठी चनल मेजर टेकनोलोजी आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि यह जो आप इस बोड पे दीख रहा होंगे लैपटोप में आपको कुछ ऐसा देखने को मिल रहा होगा जिग जैक यहाँ पे जो भी लिखने के लिए यहाँ पे परियोग कर रहा हूँ और कैसे आपको यहाँ पे करना है इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ सुबने रही इस वीडियो में और देखते रहे हैं लेकिन उससे पहले आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक करना होगा सर्च करने के बाद यहां पर लिखना होगा जूम एट डाउनलोड यहां पर जैसा कि सो हो रहा होगा और डिस्प्ले पे भी सो हो जाएगा जैसे ही सर्च करिएगा तो सर्च करने के बाद यहां पर देख सकते हैं कि ओपन हो चुका है तो जैसे कि उपर में ही आप पर देख सकते हैं कि जूम इट भरजन 4.52 यहां पर दिया हुआ है तो डाउनलोड करने के लिए यहां पर देख सकते हैं कि डाउनलोड जूम इट यहां पर दे रहा है उसके बाद यहां पर देख सकते हैं कि 970 के भी का है तो सिंपली आपको इसी पर क्लिक कर देना है डाउन हो रहा है तो यहां पर आप देख सकते हैं कि यहां पर आपको डाउनलोड हो चुका है यहां पर तो इसे डाउनलोड करने के ब्याद क्या करना है कि यहां पर जैसे यह रोपे क्लिक करिएगा तो क्लिक करने के बाद यहां पर ओपन हो जाएगा उसके बाद जो अभी डाउनल second में आपको दिख रहा होगाöt जूम neighboring टो सिंपली इस पर आपको क्या करना है कि पहले तो सेयलेक्ट करना है उसके बाद हुझे क्लिक करके इसे ओपेन कर लेना है ओपेन करने के बाद यहां पर रॉन का दिख रहा होगा तूट बापसन लेकिन यहां पर किलीक करने हैं जैसे रण पे कтивकरिएगा तो रट पे किली करने के बाद यहाँ पर देख Yap अम open मांगेगा इसके बाद यहां पर क्या करना होगा कि आपको open यहां पर दिख रहा होगा okay तो okay पर click कर देना है okay पर click करने के बाद यह क्या होगा कि आपका zoom 8 यहां पर open हो जाएगा और यहां पर आपका यह काम करने लगेगा तो अब कैसे काम करेगा इसके usage के बारे में मैं बताने वाला हूँ तो चलिए अब इसके usage के बारे में मैं आपको बता देता हूँ तो उसके लिए सबसे पहले आपको जूम मोड में जाना होगा तो इसके लिए आपको क्या करना होगा कि माउस का करसर आपको यहाँ पर दिख रहा होगा बिचया वाला बटम दिख रहा होगा उसी को क्या करना है कि अप एंड डाउन करिएगा तो यह बड़ा और छोटा एप हो जाएगा देख सकते हैं कि यहाँ पर बड़ा हो जा रहा है करने के लिए आपको क्या करना होगा कि control plus 2 यहां पर प्रेस करिएगा तो यहां पर देख सकते हैं कि यहां पर red color का आपको दीखनी को मिल रहा होगा आप यहां से draw कर सकते हैं कुछ भी यहां से draw करना चाहते हैं कर सकते हैं और अभी इस वीडियो में मैं आपको full detail में आपको बताने वाला हूँ इस usage के बारे में अगर आपको इसको erase करना है तो erase करने के लिए आपको E उपर प्रेस करना होगा जैसे ही E पर प्रेस करिएगा तो E पर प्रेस करने के बाद यहाँ पर जितना भी लिखा हुआ था सभी कुछ delete हो जाएगा अगर आप इस cursor को बीच में लाना चाहते हैं आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यह यहाँ पर है अगर center में लाना चाहते हैं तो इसके लिए space bar का यूज करें space bar पर जैसे ही क्लिक करिएगा तो यह center में आ चुका है देख सकते हैं कि center में आ चुका है आपको white board चाहिए तो उसके लिए सबसे पहले आपको zoom mode में आना होगा तो zoom mode में आने के लिए control plus 2 जैसे ही press करिएगा तो zoom mode में आ जाएगा उसके बाद यहाँ पर जैसे ही w click करिएगा तो w click करने के बाद यहाँ पर white board आ जाएगा अगर आपको blackboard चाहिए तो blackboard के लिए यहाँ पर k का इस्तमाल करे k को जैसे ही यहाँ पर press करिएगा तो blackboard आ जाएगा अगर आप इससे वापस जाना चाहते हैं तो वापस से आपको ctrl plus 1 पर जैसे ही click करिएगा तो वापस चले जाएगा आप video बनाते हैं वीडियो बनाते समय अगर आपको text देना हो तो text देने के लिए आपको सबसे पहले ctrl plus 2 को press करना है जैसे ही press करिएगा उसके बाद आपको क्या करना होगा text के लिए t पे click करिएगा जैसे ही t पे click करिएगा तो यहाँ पर देख सकते हैं अगर आप इसे वापस जाना चाहते हैं तो ctrl plus 1 पे जैसे ही click करिएगा तो वापस आप arrow mode में आ जाएगा जो कि यहाँ पर देख सकते हैं अभी यह आपको pen दीख रहा होगा कि यह pen आपको red color का दीख रहा होगा लेकिन अगर आप इसका color change करना चाहते हैं तो color change करने के लिए अगर आपको blue चाहिए तो blue के लिए B का पर्योग करें B पे जैसे ही click करेंगा तो यह blue हो जाएगा अगर आप यहाँ पर Y का पर्योग करते हैं तो Y पे click करने के बाद yellow हो जाएगा अगर आप यहाँ पर green पर्योग करेंगा तो green के लिए यहाँ पर G हो जाएगा और यहाँ पर अगर आपको orange चाहिए तो orange के लिए O पर click करें तो यहाँ पर orange हो जाएगा वैसे ही अगर आप P पर click करते हैं तो यहाँ पर pink देखने को मिलेगा अगर आपको red चाहिए तो वापस R से click करिएगा तो वो click करने के बाद यहाँ पर rate देखने को मिलेगा तो यहाँ पर देख सकते हैं कि बहुत चारे pen दियेगा है तो आप इनका योज कर सकते हैं और वापस इसे delete करने के लिए यानि erase करने के लिए आप E को press करें यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर a state line बन जाएगा यहाँ पर देख सकते हैं कि a state line बन जाएगा उसके बाद वापस से इसे erase करना चाहते हैं तो E पर click करें वैसे ही अगर आप rectangle चाहते हैं तो rectangle के लिए आपको यहाँ पर control का इस्तमाल करना है control पर जहाँ पर भी यहाँ पर देख सकते हैं तो यहाँ पर आपका यह बन जाएगा उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं कि जहाँ भी आप करना चाहिएगा यहाँ पर rectangle, square जो करना चाहिएगा यहाँ पर बन जाएगा वापस से आपको इसे erase करना है तो erase करने के लिए E का परियोग करें जैसे E किलिक किया, E किलिक करने के बाद यह पूरा delete हो चुका है उसके बाद आता है circle के रिए तो circle के लिए आप tap का इस्तमाल करें tap किलिक करके और जहां से आप इसे यहाँ mouse ले करके और इसे आप जैसे place करके और इसे open करिएगा तो देख सकते हैं कि circle यहाँ पर बन जाएगा ellipse बनाना चाहते हैं, ellipse भी बन जाएगा और यहाँ पर circle भी बन जाएगा आप जो चाहिएगा यहाँ से बन सकता है तो अगर इसे reach करना चाहते हैं तो arrange करने के लिए आपको वापस से E को press कर देना है अगर आपको arrow चाहिए तो arrow के लिए क्या करना है कि सबसे पहले control उसके बाद में shift दोनों को एक साथ दबा कर और यह arrow को जहाँ से खिंचेगा वही पर arrow बन जाएगा जो कि देख सकते हैं इसे यहाँ से यहाँ से जैसा आप चाहिएगा यहाँ से आप कर सकते हैं तो आप इसी तरह से यहाँ पर कुछ भी कर सकते हैं आपको जो मन करेगा वही यहाँ पर आप कर सकते हैं तो यह वीडियो कैसा लगा आप मुझे comment करके बताएं और वीडियो अभी तक आप मेरे channel को subscribe नहीं किये हैं और बेल आइकन को दबाना न भूले